Bahraich के महाराजगंज में हुए हत्याकांड के दो मुख्य आरोपियों सरफराज और तालिब की पुलिस से मुठभेड़ हो गई, जिसमें दोनों आरोपी घायल हो गए। मुठभेड़ नानपारा कोतवाली के बाईपास पर हुई और सूत्रों के अनुसार दोनों आरोपियों के पैरों में गोली लगी है। सरफराज की मौत की खबर भी सामने आई है, जबकि तालिब घायल है। यूपी के ADG law and order Amitabh Yash ने बताया कि इस मुठभेड़ के बाद सभी पांचों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये सभी हिंसा और हत्या के मामले में वांछित थे और आरोपियों के नेपाल भागने की फिराक में होने की जानकारी थी। घायल आरोपियों को नानपारा सीएचसी में भर्ती किया गया है, जहां उनके इलाज के लिए पुलिस सुरक्षा तैनात कर दी गई है। अस्पताल के बाहर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है और किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है। सूत्रों के अनुसार सरफराज मुख्य आरोपी अब्दुल हमीद का बेटा था और अब्दुल हमीद पर Ram Gopal Mishra की हत्या का आरोप है। रविवार शाम को दुर्गा प्रतिमा विसर्जन के दौरान हुए विवाद में Ram Gopal Mishra की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद जिले में भारी हिंसा हुई। आक्रोशित भीड़ ने जमकर उत्पात मचाया, लेकिन मंगलवार और बुधवार को स्थिति शांत रही और गुरुवार को महाराजगंज इलाके में इंटरनेट सेवा भी बहाल कर दी गई। सरफराज और तालिब के परिवार ने दावा किया है कि उन्हें बिना किसी सूचना के उठाया गया। अब्दुल हमीद की बेटी रुखसार का कहना है कि सोमवार शाम चार बजे उनके पिता अब्दुल हमीद, उनके दो भाई सरफराज और फहीम और एक अन्य युवक को यूपी एसटीएफ ने उठा लिया था। इसके पहले उनके पति और देवर को भी हिरासत में लिया गया था, लेकिन उनके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। रुखसार को डर है कि उनके परिजनों का एनकाउंटर कर उन्हें मार दिया जाएगा। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अपने परिवार की सुरक्षा की गुहार लगाई है। Ram Gopal Mishra के परिजनों ने मुख्यमंत्री से दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की थी, जिसके बाद पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की है। मेडिकल कॉलेज के बाहर भी सुरक्षा के लिए फोर्स तैनात कर दी गई है और मामले की गंभीरता को देखते हुए इलाके में अतिरिक्त पुलिस बल की निगरानी जारी है।